अगर आप कुरकुरा डोसा बनाने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम सिर्फ 5 मिनट में बिना दही, बिना सोडा, बिना इनो का गेहूं के आटे का बहुत ही हेल्दी Tasty डोसा बनाने वाले हैं। इतना आसान तरीका बताया है कि ब्रेकफास्ट हो या डिनर, आप आसानी से पूरे परिवार के लिए बना सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं atta dosa बनाना।
दोस्तों, आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं हूं श्यामली। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले बोल लीजिए, इसमें डालिए आधा कप गेहूं का आटा। आप किसी कटोरी से भी माप सकते हैं। और अब हम जितना आटा लेंगे उसका आधा हमें सूजी लेना है, यानी कि 1/4 कप। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। और अब हम पानी डालेंगे, तो पहले आधा कप डालें और इस तरीके से मिक्स कर लें। तो देखिए गाढ़ा सा पेस्ट हमारा तैयार है। और अब हम थोड़ा बैटर को पतला करेंगे, तो पूरा 1 कप मैंने डाल दिया है। और इस तरीके से मिलाते हुए हम डोसा का घोल तैयार करेंगे। तो देखिए अच्छे से घोल को तैयार कर लिया है। तो आप भी पानी धीरे धीरे ही डालिएगा, एक बार भी ज़्यादा पानी डाल दीजिएगा ना तो बैटर में कांटे गुठली भी आ सकती है। तो थोड़ा सा पानी हम थोड़ी देर के बाद डालेंगे। उससे पहले बहुत ज़रूरी है कि सूजी और गेहूं के आटे को हम 5 मिनट के रेस्ट पे रखें ताकि फूल जाए। जब तक बैटर रेस्ट पे है हम आगे की तैयारी करते हैं। और अब एक खल लीजिए, इसमें डाल दीजिए 3 से 4 लहसुन, 1 हरी मिर्च, 1 इंच अदरक, हाफ टी स्पून जीरा। सभी चीज़ों को बिना पानी डाले कूट ले। हमने कूट लिया है। इधर 5 मिनट भी हो चुके हैं और इतने ही देर में सूजी आटा बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं। तो बाकी की चीज़ डालने से पहले हम कुछ सेकंड के लिए इसी टाइम थोड़ा सा फेंट लेते हैं। तो बस 30 सेकंड के लिए फेंटा है। और अब डाल दीजिए ये कुटा हुआ मसाला, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही डाल दीजिए 1/4 टी स्पून अजवाइन। तो आज मैं लाल मिर्च पाउडर नहीं डाल रही हूँ, आपकी इच्छा हो तो डाल सकते हैं थोड़ा सा। और अब डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक, तो नमक हल्का ही डालें। 1 टीस्पून तिल, तो अगर तिल हो तो ज़रूर डालें, वरना स्किप कर दीजिएगा। और अब डाल दीजिए 4 से 5 बारीक कटी करी पत्ता, 1 चम्मच धनिया पत्ती, एक छोटा सा बारीक कटा प्याज और 1 टीस्पून नींबू का रस। और अब सभी चीज़ों को मिला लें। तो आज हम बिना दही बिना सोडा का इस नाश्ते को बना रहे हैं, इसलिए मैंने नींबू का रस डाला है। वैसे बिना Lemon Juice का भी अच्छा बनेगा। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद हम वापस से आधा कप पानी डालते हैं और मिला लें। हमें बिल्कुल पतला सा बैटर बनाना है। आधा कप आटा, 1/4 कप सूजी, टोटल हुआ 3/4 कप। तो 3/4 कप के नाप से हमें दुगना पानी लेना है, यानी कि 1.5 कप। तो बस इतना ध्यान दीजिएगा कि जितना आप सूजी आटा लेंगे उसका आपको दुगना पानी लेना है। और अब हम डोसा बनाने के लिए लैडल यानी कि कलछी का इस्तेमाल करेंगे। तो एक बार मैं आपको बड़े वाले चम्मच से भी बैटर चला के और गिरा के दिखा देती हूँ। देखिए इसी तरीके का बिल्कुल पतला सा बैटर होगा।
बिल्कुल नीर डोसे जैसा। तो चलिए फटाफट डोसा बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने तवा चढ़ाया है, तवा तेज़ गर्म होना चाहिए। हम अच्छे से कोने कोने तक ऑयल लगा देते हैं। आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम डोसा फैलाएंगे तो इस तरीके से तले से चलाते हुए ही फैलाएं। तवा तेज़ गर्म हो चुका है, फ्लेम अभी कम कर दें और कलछी भर बैटर लेते हुए हम गोल गोल घुमाते हुए फैलाएंगे इस प्रकार। देखिए कितने अच्छे से फैल गए हैं। जैसे ही डोसा फैलाएं फ्लेम को मीडियम कर दें, क्योंकि डोसा बैटर हमने काफ़ी पतला रखा है। अगर आप कम फ्लेम पे इस डोसे को पकाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा इस। और दोस्तों आप चाहें ना तो इस तरीके से तवे को रोटेट भी कर सकते हैं। तो जहां आपको हल्का हल्का गीला गीला दिखे उस तरफ आँच लगाएं ताकि चारों तरफ से डोसे में बहुत ही प्यारा कलर आए। एक से डेढ़ मिनट हो चुका है और अब हम फ्लेम को थोड़ा कम कर देते हैं, यानी कि अभी हम मीडियम फ्लेम पे पका रहे थे और अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देते हैं। धीमी आंच पे लास्ट में पकाइएगा ना तो डोसा क्रिस्पी बनेंगे। तो एक मिनट और पका लिया है, टोटल आपको ढाई से तीन मिनट का टाइम लग जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता ही पकाइएगा क्योंकि हम इस डोसे को उलट के नहीं पकाते हैं। ये इतने पतले होते हैं कि एक तरफ से जब आप कम फ्लेम पे सेकेंगे ना तो दूसरी तरफ पकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और देखिए दोस्तों, जब अच्छे से पक जाएंगे तो खुद ब खुद तवे को छोड़ देंगे। तो ये ऐसी डोसे की रेसिपी है जिसे एक बार में हर किसी से बनेगा ही बनेगा। और अब मैं आपको उलट के दिखाती हूँ। देखिए कितना प्यारा कलर आया है और देख के ही पता चल रहा होगा कितनी क्रिस्प बने हैं। और अब मैं आपको दूसरी तरफ से भी दिखा देती हूँ कितना क्रिस्प है। और ठंडे हो जाने के बाद बहुत ही सॉफ्ट लगेंगे। तो अगर आपको तुरंत परोसना है तो प्लेट में निकालिए। अगर आप कुछ देर के बाद परोसना चाहते हैं तो इस तरीके से वायर रैक पे ही निकालें, क्योंकि ऐसे डोसे भाप से गीले नहीं होते हैं, क्रिस्पी ही रहते हैं। तो मैं आपको एक और डोसा बना के दिखाती हूँ। तो जब जब डोसा फैलाएं तब तब तवे को पोंछ लीजिए। फ्लेम को हम वापस हाई कर देते हैं ताकि तवा गर्म हो जाए। और अब ऑयल लगा लेंगे एक टीस्पून। और देखिए दोस्तों, तले में जाके बैटर बैठ जाता है और ऊपर पानी आ जाता है। तो बस जब जब डोसा फैलाएं इस तरीके से चलाते हुए फैलाएं। तो दूसरा डोसा भी फैला लिया है। फ्लेम को अब हम मीडियम कर देते हैं। तीन मिनट का ही टाइम लगा है और देखिए खुद ब खुद तवे को छोड़ दिया है। तो बस हम इसे भी उलट लेते हैं।
तो दूसरा डोसा भी बहुत ही बढ़िया बना है। देखिए, मैं आपको चारों तरफ से दिखा रही हूँ। तो बस हम सर्व कर लेते हैं। तो इस डोसे को हमने अभी बनाया है और ये हमारा पहला डोसा। तो साथ में मैंने धनिया दही की चटनी के साथ सर्व किया है। आप किसी भी प्रकार की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो अभी मैंने सिर्फ दो डोसा बनाया है, लेकिन जितना मात्रा हमने लिया है उतने में आपके चार डोसे बन जाएंगे। तो गर्मी बहुत पड़ रही है, ऐसे में हम ऐसा नाश्ता बनाने की सोचते हैं जो झटपट भी बन जाए, हेल्दी भी हो और पूरे परिवार के सदस्य को, बच्चों को बहुत पसंद आए। तो आप इस तरीके से इस डोसे को बनाएं, किसी भी सब्जी भाजी की ज़रूरत नहीं है। Tasty भी है, क्रिस्पी भी है और हेल्दी भी है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ, बने हुए 10 मिनट हो चुका है, कितनी ज़्यादा कुरकुरे हैं। हमने सिर्फ 4 चम्मच Suji डाला है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, बिल्कुल भी ये आपको कड़े नहीं लगने वाले हैं। और जब ठंडे हो जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा नरम हो जाएंगे। बहुत ही अच्छे से पके हुए हैं। एक बार बनाना तो बनता है। इस डोसे को आप नॉन स्टिकी तवे पे ही बनाएं। कैसा बना ये ज़रूर बताइएगा।
वीडियो के लास्ट में मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप चाहे तो इंस्टाग्राम और एफबी पे Shyamlis Kitchen पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं कल फिर मिलूंगी ऐसे ही आसान मज़ेदार रेसिपी के साथ। नेक्स्ट वीडियो में मेरे साथ ज़रूर जुड़िएगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye and take care.